अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए।
किस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर आपने ऑनलाइन लाइसेंस अप्लाई करना है आपके व्हीकल के लिए तो आप कैसे अप्लाई करेंगे, कौन-कौन से डिफरेंट फॉर्म्स हैं जो आप अपलोड करेंगे जब आप ऑनलाइन लाइसेंस अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले तो एक आपका मेडिकल होगा, जो ये जो फॉर्म आपको सारे इसी वेबसाइट से मिल जाएंगे। दूसरा आपका एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होगा, आपका एक स्कैन फ़ोटो और सिग्नेचर्स होंगे, सिग्नेचर होंगे। उसके बाद आपका एक आईडी होगी, आधार कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं, एड्रेस प्रूफ और डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ, जो आपका टेंथ का सर्टिफिकेट भी आप यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आधार कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। तो अप्लाई करने के लिए आप Parivahan dot G O V dot in website पर जाएंगे। यहाँ पर हम विज़िट करते हैं। विज़िट करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज मिल रही हैं। तो आप driving licence related service, vehicle related service आप देख सकते हैं। चलिए पहले व्हीकल रिलेटेड सर्विस देख लेते हैं, इसमें क्या है। तो व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज में डिफरेंट सर्विसेज हैं। फिलहाल हमें ये नहीं चाहिए, हमें चाहिए driving licence रिलेटेड सर्विसेज। तो हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा होम पेज ओपन होगा। तो यहाँ आप जिस भी स्टेट के लिए लाइसेंस अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पर वो स्टेट चूज़ कर लेंगे। वैसे ऑल ओवर हर एक स्टेट का लाइसेंस अप्लाई करने का मेथड सेम ही होता है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, लिटिल बिट डिफरेंस होता है। तो यहाँ देखिए एक यहाँ पर पेज ओपन हो गया जिसमें देखिए स्टेप्स हैं जो वो जान लेते हैं। सबसे पहले अप्लाई ऑनलाइन, अपलोड डॉक्यूमेंट्स होगा, फिर उसके बाद आपकी अपॉइंटमेंट आएगी। पहले कुछ मेथड और था लेकिन वेबसाइट अपडेट हो गई है, प्रोसेस चेंज हो गया है। पहले था अप्लाई ऑनलाइन, अपलोड, फिर उसके बाद सारे स्टेप्स थे, उसके बाद सब कुछ प्रोसेस था, लेकिन अब इस प्रोसेस में थोड़ा चेंज हो गया है। पहले आप अप्लाई ऑनलाइन करेंगे, न्यू driving license करेंगे, लर्नर चाहिए, ड्राइविंग चाहिए, क्या चाहिए। फिलहाल अभी लर्निंग के लिए हम इसमें करते हैं अप्लाई। तो आप ये जो फर्स्ट है न्यू लर्नर्स लाइसेंस पर क्लिक करिए। तो इसमें देखिए जो इस लाइसेंस में डॉक्यूमेंट्स हैं वो देख लीजिए कौन-कौन से चाहिए। वो मैंने जो आपको पिछला प्रोसेस बताया था ऑल ओवर प्रोसेस था। लाइसेंस के अकॉर्डिंग आपका प्रोसेस लिटिल बिट चेंज हो सकता है। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा, उसके बाद अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। फिर डॉक्यूमेंट जो मैं आपको बताए थे जैसे सेल्फ डिक्लेरेशन हो गया, मेडिकल हो गया, आपका एड्रेस प्रूफ हो गया, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ का हो गया, उसके बाद फ़ी पेमेंट होगी। आपकी फ़ीस वेरीफाई होने के बाद आपकी जो रिसिप्ट है प्रिंट आउट होगी और उसके बाद एक स्लॉट मिलेगा जिसमें आपका ड्राइविंग टेस्ट वगैरह होगा, फ़ोटो वगैरह होगी, ये सारा कुछ हो सकता है वहाँ हो। वैसे तो फ़ोटो वगैरह आपने अपलोड की कर दिया है, आपका आ ही जाएगा, लेकिन कई बार प्रॉब्लम हो जाती है कुछ, तो आपकी फ़ोटो के लिए वहाँ भी बुला सकते हैं।
लेकिन इस मेथड के अकॉर्डिंग आपकी फ़ोटो यहीं पर अपलोड हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं आगे आपने क्या करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जब आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले देख लीजिए, आप फॉरेनर हैं या सोन है, इसके अकॉर्डिंग कुछ है तो ठीक है, नहीं तो यहाँ से जो भी है वो देख लीजिए। इनमें से फ़िलहाल हम कोई नहीं, इसको ब्लैंक छोड़ देते हैं। और applicant does not have does not hold driving licence, learning licence, तो इनमें से इसको ब्लैंक छोड़ दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप यहाँ से चूज़ करेंगे जो भी आपका आरटीओ ऑफिस पड़ता है। जैसे मुझे चलिए एग्जांपल के लिए हम देखते हैं एच, तो अपने अकॉर्डिंग कर लीजिए जो भी आपका यहाँ है। थोड़ा मिलने में टाइम लगता है, तो चलिए मैं दिस वन चूज़ कर लेता हूँ अपनी सिटी के अकॉर्डिंग। तो ये देखिए, ये मैंने जो अपनी सिटी चूज़ की डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो मुझे पड़ती है आरटीओ ऑफिस, तो उसके अकॉर्डिंग ये बता रहा है कहाँ कहाँ आपके ये सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं आरटीओ के, कौन कौन सी सेवा केंद्र है। यहाँ पर सेवा केंद्र तीन पड़ते हैं सिटी में, और ये बताया गया कि इसकी जो स्टार्ट डेट है, सॉन सब कुछ बताया गया है। सब एक गर्दीवाला में पड़ता है, एक लंगरपुर में पड़ता है और एक टंडा में पड़ता है। तो आप जिस भी में जाना चाहते हैं, मैं दसुआ में क्लिक करता हूँ और यहाँ से सबमिट करता हूँ, बिकॉज आपको पता है फॉर आपने कहाँ से कलेक्ट करना लाइसेंस, आपके घर तो आएगा नहीं। तो यहाँ पर स्टेट आपकी बाय डिफ़ॉल्ट चूज़ है, यहाँ आरटीओ मैंने दे दिया, आप डिस्ट्रिक्ट का भी चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हो गया name of the applicant, first name, middle name और लास्ट नेम। उसके बाद आपका यहाँ पर रिलीजन आएगा, सॉरी रिलेशन आएगा, नॉट रिलीजन। तो ऐसे नेम ऑफ द एप्लीकेंट और यहाँ रिलेशन में चलिए फादर लिख दीजिए। लास्ट नेम मिडल नेम नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपका जेंडर आ जाएगा, प्लेस ऑफ जो आपकी प्लेस है बर्थ की वो आ जाएगी, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी आपकी। डेट ऑफ बर्थ अपनी प्रॉपरली फिल करिएगा, बिकॉज में एडिटिंग वगैरह नहीं होती, मैं आपको पहले से ही बता दूं, तो इसलिए गलती मत करिएगा, प्रॉपरली चूज़ करिएगा अपनी जो भी डिटेल्स हैं। आपकी क्वालिफिकेशन क्या है वो आप यहाँ पर फिल कर दीजिए। तो यहाँ से हम क्वालिफिकेशन फिल कर देते हैं। ब्लड ग्रुप पता है ठीक है, नहीं है तो एस्टिमेटेड के हिसाब से कर दीजिए। यहाँ फ़ोन नंबर, ये जो फ़ोन नंबर दे रहा हूँ मैं, कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप इस नंबर पर मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। ईमेल आईडी आप दे दीजिए।
ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर ज़रूर दीजिए, इससे इन फ्यूचर के लिए कॉन्टैक्ट वगैरह करना है तो वो आपसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ भी फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर दिया, यहाँ देखिए फ़ोन नंबर है, फ़ोन नंबर ज़रूरी नहीं है। यहाँ देखिए जिन भी लाइंस पे स्टार लगा है वो ज़रूरी है, तो फ़ोन नंबर रहने देते हैं। आजकल लैंडलाइन बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, तो हमारे पास भी लैंडलाइन नहीं है, तो मैं यहाँ मोबाइल नंबर ही फिल कर देता हूँ। अल्टरनेट कोई मोबाइल नंबर है तो उसको भी दे दीजिए, नहीं देना कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आइडेंटिफिकेशन मार्क है तो ठीक है, नहीं है तो रहने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक चीज़ आपको मैं इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ, ये देखिए यहाँ पर रेड डॉट दिया गया है, ये ऐसी फील्ड्स हैं जो आपको फिल करनी ही पड़ेगी, विदाउट फिलिंग these details आप नेक्स्ट नहीं जा सकते। उसके बाद आपका प्रेजेंट एड्रेस, यहाँ से सबसे पहले अपनी आप स्टेट चूज़ करेंगे, उसके बाद अपनी आप डिस्ट्रिक्ट चूज़ करेंगे, उसके बाद आपको तहसील कौन सी पड़ेगी वो लिखेंगे, और बाकी यहाँ पर आपका विलेज जो है वो आप चूज़ कर दीजिए। देन उसके बाद आपका हाउस नंबर जो है वो फिल कर दीजिए। ये आपके फ़िलहाल वोटर कार्ड पे होता है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। अदरवाइज़ आपका जो वोटर कार्ड या आधार कार्ड दोनों पर ही होता है। कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस आपका सेम है तो यहाँ पर टिक कर दीजिए। और यहाँ से कितने duration of stay at present, कितने साल से रह रहे हैं, चलिए twenty years zero months zero zero लिख दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ट्वेंटी ईयर्स ज़ीरो मंथ्स लिख दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है, कौन सी टाइप का आप लाइसेंस अप्लाई करना चाहते हैं। विदाउट गियर जैसे स्कूटीज़ वगैरह होती हैं, मोटरसाइकिल के लिए एक तो मुझे चाहिए L M V this one, और एक चाहिए मुझे एच एम वी और this one, mean to say bikes वगैरह के लिए चाहिए और लाइट व्हीकल्स के लिए चाहिए, जैसे कार वगैरह होती है फोर व्हीलर। तो बाकी जो भी जैसा भी लाइसेंस आप रिक्शे का लेना चाहते हैं, क्रेन का, फ्लाइट का, ये आप उसके अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग। सो मुझे ये दो कैटेगरीज चाहिए, मैंने चूज़ कर ली। उसके बाद यहाँ देखिए क्या पहले भी डिसक्वालीफाइड हो चुके हैं, इसमें से इसको रहने दीजिए। Revoked if application driving school train no, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो यहाँ हम टर्म्स एंड कंडीशन, यहाँ I am willing to donate organs नहीं, तो ये जो चेक चेक बॉक्सेस हैं थोड़े ध्यान से टिक करिएगा, फिलहाल इसको मत करिएगा। ये तो ऐसे है कि अगर आपने किसी स्कूल से ड्राइविंग स्कूल से सीखा है, ट्रेंड हुए हैं, जैसे आपको पता आजकल लोग गाड़ियाँ सीखते हैं, ड्राइविंग स्कूल्स होते हैं, उससे सीखते हैं सीधे सीधे गाड़ी चलाना, सो ऐसे आपने सीखा है तो वो है, अदरवाइज़ सीखा है तो उसको टिक कर दिए, नहीं सीखा तो उसको रहने दीजिए। मेरे अकॉर्डिंग रहने दीजिए कि प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट जो लाइन है डिक्लेरेशन की वो इंपॉर्टेंट है, उसको क्लिक करके सबमिट कर दीजिए। आपके फॉर्म में कोई भी प्रॉब्लम हुई तो आपका एरर आ जाएगा, जैसे देखिए यहाँ पर आ रहा है You have not selected donate organ donor, do you want to click on, मतलब आप ऑर्गन्स वगैरह डोनेट करना चाहते हैं, नहीं इसको ओके कर दिया, कर भी सकते हैं कि प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर फिलहाल बोल रहे हैं चेक बॉक्स पे क्लिक करें, तो यहाँ पर आपको करना ही पड़ेगा। प्लीज़ टिक इफ विलिंग यहाँ पर आ रहा है, वैसे नहीं फिल होना चाहिए था, चलिए कोई बात नहीं है, इसको हम ओके कर देते हैं। सो ओके करने के बाद are you sure to submit these details, yes, तो मैंने सारी ये डिटेल्स वगैरह सबमिट कर दी है। आफ्टर सबमिशन ये देखिए जो भी आपने डिटेल्स सेंड किया है ये सारी डिटेल्स यहाँ पर शो हो रही हैं। आपका एप्लीकेशन नंबर आपको मिल गया है, आपका नाम, एप्लीकेंट जो एप्लीकेशन की डेट है, उसके बाद आपका date of birth, blood group आपका, फादर साहब का नाम, एप्लीकेंट, ये सारी डिटेल आपकी देखिए जनरेट होगी। आप यहाँ से वन बाई वन फॉर्म को प्रिंट कर लीजिए, कंट्रोल पी करके। प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप सेव एज पीडीएफ कर लीजिए इस फॉर्म को। उसके बाद फॉर्म नंबर वन है, इसको भी आप कर लीजिए, देन फॉर्म वन है, इसको भी कर लीजिए। एक्नॉलेजमेंट भी प्रिंट कर सकते हैं, नहीं करने की प्रॉब्लम नहीं है, आप इसी पेज को प्रिंट कर लीजिए, ज़रूरी है जो पेज, अदरवाइज इसका स्नैपशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर मैं स्नैपशॉट ले रहा हूँ, देखिए स्क्रीनशॉट इसको बोलते हैं। उसके बाद आप यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद नेक्स्ट प्रोसेस आएगा। देखिए इसमें आप क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए आपका एप्लीकेशन नंबर और date of birth by default show कर रहा है। उसके बाद एप्लीकेंट की डिटेल्स वगैरह सब कुछ यहाँ पर शो कर रहा है, एप्लीकेंट फॉर्म देन सोन, इसको आप प्रिंट वगैरह कर सकते हैं। उसके बाद इश्यू ऑफ कौन सा आपका लाइसेंस है वो बता रहा है, कौन सी आपने क्लास चूज़ की थी, कैटेगरी चूज़ की थी। अब देखिए फिल एप्लीकेशन हमारा हो गया, कंप्लीट हो गया, बाकी डिटेल्स रहती हैं। अब यहाँ पर देखिए अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर, इसको प्रोसीड कीजिए। प्रोसीड करने के बाद देखिए यहाँ पर फ़ोटो आएगी, सिग्नेचर आएंगे। सबसे पहले तो ये फ़ोटो है, फ़ोटो का सबसे पहले देखिए साइज़ भी दिया होगा, चलिए पहले साइज़ देख लेते हैं। अपलोड फ़ोटो, यहाँ पर साइज़ देखते हैं, upload photo and so on so on. Size फ़िलहाल ट्वेंटी के बी तक होता है। हाँ यहाँ दिया देखिए, इसकी जो विड्थ है साइज़ की दी गई है फ़ोटो की और सिग्नेचर की, मीन टू से कि टेन टू ट्वेंटी के बीच में होगा इनका साइज़। तो ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, टेन टू ट्वेंटी के बीच में नहीं हुआ तो प्रॉब्लम होगी, मीन टू से अपलोड नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं चूज़ कर लेता हूँ दिस वन, और यहाँ पर सिग्नेचर चूज़ कर लेते हैं, तो दिस वन, और इसको हम यहाँ से अपलोड एंड व्यू फाइल्स पे क्लिक कर लेते हैं। ये देखिए फ़ोटो और सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड हो गए हैं। अदरवाइज़ आप वहाँ जाकर फ़ोटो करवाते हैं। जब मैंने लाइसेंस क्रिएट किया था तो उसमें मैंने देखा था कि फ़ोटो वगैरह प्रॉपर नहीं खींचते, तो अपनी फ़ोटो प्रॉपर लगे, फ़ोटो अपडेट भी नहीं होती आपके लाइसेंस की, ये भी मैं आपको बता दूं। उसके बाद यहाँ पर नीचे जाएंगे, save and photo and signature image files को आप सेव कर दीजिए। ये आपका प्रोसेस डन हो गया। उसके बाद नीचे जाइए, यहाँ से नेक्स्ट करिए। नेक्स्ट करने के बाद आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड होंगे। देख लेते हैं डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड होता है क्या होता है। ये डिटेल्स आपकी शो करता रहेगा। ये देखिए फिल एप्लीकेशन हो गया, फोटो, अब अपलोड डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पर प्रोसीड पे क्लिक करिए।
अब यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे। नीचे मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ, यहाँ पर फ़िलहाल पेज पे कुछ आया नहीं, एक बार रिफ्रेश करते हैं। पेज तो हमारा ठीक है, अपलोड डॉक्यूमेंट्स, लेकिन यहाँ पर कुछ जनरेट नहीं हुआ। यहाँ से एक बार सबमिट करते हैं। कई बार due to some technical reasons हो जाता है। देखिए जब मैंने सबमिट पर क्लिक किया तो नेक्स्ट यहाँ पर आ गया, सब कुछ डन है। रिफ्रेश लाइसेंस डिटेल्स एक बार देखते हैं। और ये जो आपने सारी डिटेल्स फिल की है, इसका जो एक मैसेज है आपको जो आपने फ़ोन नंबर फिल किया उस पर आ जाएगा। तो यहाँ से हम एक बैक जाकर देखते हैं कि हमारी डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्यों नहीं हुए। एक बार फिर से यहाँ बैक जाते हैं, ट्राई अगेन कर लेते हैं। तो यहाँ से फिर से ट्राई अगेन कर लेते हैं। ऐसे कई बार टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, तो यहाँ पर देख लेते हैं क्या इश्यूज आ रहे हैं। तो यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट का कोई ब्लॉक नहीं आ रहा, तो इसको मैं एक बार सेट कर लेता हूँ। हेलो, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो मेरे डॉक्यूमेंट्स है वो पेज अपलोड नहीं हो रहा, उसमें अपलोड वाला ऑप्शन नहीं हो रहा। तो हो सकता है due to some technical reason से इशू हो। तो देखिए अगर आपकी फ़ोटो या सिग्नेचर गलत अपलोड हो गई हो तो मैंने प्रीवियस किया था पेज को, वीडियो को मैंने पॉज किया था। आप यहाँ से जो फ़ोटो एंड सिग्नेचर उसको अपडेट भी कर सकते हैं। और मैं आपको यही प्रेफर करूँगा ये सब प्रोसेस पहले से ही कर लें, इसको बार बार चेंज ना करें, एक बार ही कर लें। उसके बाद आप यहाँ update upload and view files पे क्लिक करें। ये देखिए आपकी फ़ोटो चेंज हो गई है। ये देखिए यहाँ पर मैसेज भी आ गया, you have been already complete photo and signature. तो ये दोबारा आपका नहीं होगा, इसको सेव कर दीजिए। वैसे आपका सेव हो जाता है, मैंने किया है इसको। यहाँ से हम नेक्स्ट करेंगे अगेन, तो नेक्स्ट करके नेक्स्ट जो हमारे डॉक्यूमेंट्स रहेंगे वो आ रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आपकी सारी डिटेल्स मैंने शो करी दी थी। स्टेप वन कंप्लीट हो गया है, सेकंड स्टेप कंप्लीट हो गया है, और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कौन कौन से स्टेप नीचे कंप्लीट हो गए हैं। लाइसेंस को टाइप कौन सी थी, अपलोड डॉक्यूमेंट्स पेंडिंग है, फीस पेमेंट होगी और लास्ट में आपको स्लॉट मिलेगा। स्लॉट चेक करने के लिए आप देखिए यहाँ पर आ रहा है क्लिक here. तो आ, सबसे पहले आप यहाँ पर स्लॉट चेक कर लीजिए। फ़ी पेमेंट आप बाद में भी कर सकते हैं, इतनी प्रोसेस के बाद ज़रूरी नहीं कि सारी प्रोसेस आपने इकट्ठी करनी है। यहाँ पर पहले देख लीजिए कैलेंडर इंडिकेटर दिए गए हैं, स्लॉट रिस्ट्रिक्टेड है, ये जो एरिया है जैसे ये दिया गया है। हॉलीडेज़ कौन से डे को आप देख सकते हैं, फ्राइडे सैटरडे हॉलीडेज़ हैं। नौ स्लॉट्स यहाँ दिए गए हैं कि यहाँ स्लॉट कोई नहीं है, यहाँ रेड दिए गए हैं। कोर्ट्स आर ओपन, तो ओपन वाले येलो वाले हैं, फिलहाल अभी स्लॉट यहाँ कोई भी ब्लैंक नहीं है, आप देख सकते हैं। स्लॉट टाइमिंग वन है, यहाँ टाइमिंग दी गई है नौ से चार के करीब, यहाँ दिया भी गया है। The slots are display on right side of the table, please check the date and slot number before selecting the slot. तो यहाँ पर फिलहाल अभी तो स्लॉट वगैरह कोई भी खाली नहीं है, ये है देख सकते हैं आप यहाँ पर।
वेडनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे ये स्लॉट्स रिस्ट्रिक्टेड हैं, ये आप देख सकते हैं। बाकी हॉलीडेज़ हैं और ब्लैंक स्लॉट तो यहाँ पर है ही नहीं है, कोर्ट्स नॉट ओपन। तो उसके अकॉर्डिंग जब आप लास्ट में अप्लाई करेंगे तो स्लॉट्स आपको ऑटोमेटिक मिल जाएंगे। तो यहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, अदरवाइज़ आपको मैं प्रोसेस एक्सप्लेन कर देता हूँ, डिफरेंट नहीं है, ईजी है। तो जब आप अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे, वहाँ पर जो मैंने आपको बताया था आपका एक डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ, एड्रेस प्रूफ जो हो गया, आपका आधार कार्ड लगा सकते हैं, टेंथ का सर्टिफिकेट और आधार कार्ड दोनों लगा दीजिए। उसके बाद आपका एक मेडिकल होगा जो डॉक्टर से सेल्फ टेस्टेड होगा, एमबीबीएस डॉक्टर से। उसके बाद आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होगा। तो ये सारे आप यहाँ से अटैच करेंगे अटैचमेंट, जैसे मैंने फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड किए। तो यहाँ पर फिलहाल जो ऑप्शन आना था, यहाँ पर जो स्टेप्स आपके डन होते जाएंगे यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। फीस आपकी मेरे ख्याल से 500 प्लस है, 590 या ऐसे कुछ फीस है इनकी, आप देख सकते हैं जो यहाँ पर गाइडलाइंस है उनमें। तो यहाँ पर प्रोसीड पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका नेक्स्ट यहाँ पर अपलोड का ऑप्शन आएगा डॉक्यूमेंट्स का, जो कि यहाँ पर नहीं डिस्प्ले हो रहा। ये देखिए यहाँ पर मैंने सबमिट भी कर दिया तो नहीं हो रहा। तो ज़रूरी नहीं है कि आपने साथ के साथ ही करने हैं। तो आप क्या करेंगे, अगर ऐसी आप भी प्रॉब्लम फेस करते हैं तो आप दोबारा लॉगिन करेंगे। जब आप अभी सारे प्रोसेस नहीं करेंगे तो ये देखिए, वैसे तो स्लॉट्स वाला मैंने ऑप्शन यहाँ बताया था आपको। आप होम पे जाकर वहाँ जब आपने लाइसेंस क्लिक किया था वहाँ पर आप अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल करके लॉगिन करेंगे और कुछ देर बाद इसको ट्राई करिए, हो जाएगा आपका। तो ये सारा प्रोसेस था फ्रेंड्स। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने आपको बताई, आपके डॉक्यूमेंट्स प्रॉपरली अपलोड करना और फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी और अपनी डिटेल वगैरह गलत मत फिल करना, बिकॉज करेक्शंस वगैरह इनकी नहीं होती, ना ही मैंने कभी ऐसा देखा कि करेक्शन वगैरह इनकी हो। तो बाकी करेक्शन का मेथड इनका थोड़ा लेंथी होता है और उसके लिए आपको मेरे अकॉर्डिंग फ़ीस भी पे करनी पड़ती है एक्स्ट्रा से। तो ऐसे सारा प्रोसेस होगा, इसको करके देखिए। जो मैंने आपको स्टेप्स बताए सारे सेम स्टेप्स है। क्लास वाला स्टेप मैंने आपको नहीं बताया, डॉक्यूमेंट्स अपलोड वाला वो मैंने आपको बता ही दिया आप कैसे करेंगे अगर सेम प्रॉब्लम आप फेस करते हैं तो। उसके लिए दोबारा आप वेबसाइट पर जाएंगे, वहाँ पर जाकर अपना आप एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल करके लॉगिन हो जाएगा आपका। अदरवाइज सेम जो ये डिटेल्स है, लॉगिन डिटेल्स आपके फ़ोन नंबर पर और ईमेल आईडी पर सेंड कर दी गई हैं, वहाँ से भी आप डिटेल्स को देख के लॉगिन कर सकते हैं। तो ये सारा प्रोसेस था, ईज़िली आप लाइसेंस वगैरह ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। कई बार फ़ोटो इनकी वहाँ ऑफिस जाकर भी हो, होती है, जो इनका आरटीओ ऑफिस होता है। अदरवाइज़ फ़ोटो वगैरह तो हमारी अपलोड हो ही गई है, वहाँ से आपको लाइसेंस वगैरह मिलेगा। बाकी जो भी चार्जेस वगैरह है वो आपके ऑनलाइन सब कुछ पे हो जाएंगे। आपको रिसिप्ट जनरेट होगी, लास्ट में जब आप जाएंगे सिर्फ वो रिसिप्ट लेकर जाएंगे। याद रखिए लास्ट में आप जब वहाँ जाएंगे आरटीओ ऑफिस, जहाँ जैसे मैंने यहाँ दसूहा फिल किया था, वहाँ पर आप अपनी रिसिप्ट लेकर जाएंगे तो वहाँ दिखा देंगे। वैसे तो आपने फ़ोटो वगैरह ऑनलाइन अपलोड कर दी है, वहाँ अगर आपकी फ़ोटो वगैरह हो तो आप देख लेना। तो बाकी सारी डिटेल्स मैंने आपको बता ही दी हैं। इसके रिगार्डिंग और भी कोई भी क्यूरी या क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। So thank you friends watching this video and for your valuable time.